सवाल यह है कि जैसे खुला लड़की लेना चाहती है और लड़का देना नहीं चाहता है तो महर की जो रखम होगी वो लड़की को पूरा लटाना पड़ेगा या कि कुछ ही लटाना पड़ेगा लड़की खुला अगर लेना चाहती है लड़की को खुला के मतालबे का हग उसी वक्त है जब उसके पास कोई माकूल और कोई शर्य उजर को अगर कोई लड़की अपने शोहर से जिदाई का मतालबा करती है बगेर किसी उजर के माकूल उजर के वो उजर जो हकीकत में माकूल वहातु है, उसके बिगर था अगर वो मतालबा करती है तो ऐसी आरथ के लिए सकत होई है, गालिभा holiness के अंदर है, कि वो जन्नत की खश्बू propine पारी लोगा था वही है, तो अगर उसके पास माकूल उजए तो मतालबा कर सकती है, जिस तरह शोहर को हख है कि उसको तलाग दे सकता है उसी तरह बीवी को भी हख है कि वो मतालबा कर सकती है अगर वो जायज मतालबा कर रही है तो शोहर को चाहिए कि उसे खुला दे दे या तो उसे खुला दे दे या उसके साथ बैट करके जो उनके मसायल है उनको हल कर ले उसको राजि तो खलास मामला खतम हो गया। अगर वो फिल भी मुसिर है इस बात पर कि नहीं मुझे खुला चाहिए इस चाहिए। तो उप वो शौहर के उपर वाज़िब है कि उसको खुला दे। अगर वह नहीं दे रहा है और हकिकत में अवरत के पास माकूल उज़ रहे तो वो शौहर खलत कर रहा है उसे खुला देना चाहिए और अगर फिर भी वो राजी नहीं हो रहा है तो आवरत ऐसी सुरत में जाएगी जाहिरे अगर इसलामी हुकुमत हो नी तो वहां पर इसलामी अदालत होगी वहां पर जाके रुजू करेगी और फिर जो है पैसला करेगा हमारे हाँ सिस्टम नहीं है तो ऐसी सुरत में अगर दोनों खांदानों के जो बड़े अफराद हैं उनके पास मामले को ले जाया जाएगा वो लोग फैसला करेंगे उन दोनों के दरम्यान और फिर भी आँखर में अगर वो राजी नहीं हुआ तो उसके निकाह के फस्ख का फिक्न सा सुरत देकि खुला होता ही यही है। ​ बीवी अपने सुर्ण से च्भाई का मतालबा करे और कुछ इव Bringing कि इसकी कोई हद मताइयर नहीं है जितने में वो दोनों का आपस में बाहमी इतिफाद हो जाए इतना देगा इतने पर खोगा इतने पर खुला होगा किसी कोई हद बंदी नहीं है जो फैमिली मेटर है तो उसमें मतलब यही आम तोर से जो आता है मसला की महर वापस करना होता है ऐसी जानकारी मिल में आये था तो इसलिए मैं कंफर्म कर रहा था कि महर की यानि पूरा रीटन करना पड़ेगा वो लड़का तो देना नहीं चाहता लेकिन फैमिली मेटर के या तमज़ोता होने वाला है नहीं ऐसा है बाए मेरे अब क्या मैं अपना जवाब दोरा हूं मैंने कहा कि वो माल जो आवरत हो लाख वक्त अपने शोहर को लेगी उसकी हद बंदी नहीं है ना तो कम से कम की ना तो ज्यादा से ज्यादा की जितने पर दोनों का इतिफाक हो शोहर 50,000 में ही राज़ी होगा, तो 50,000 देगी, शोहर एक सबाव लाग का मुतालबा कर रहा है, तो सबाव लाग देगी, लेकिन गुलमाने साथ में एक बात यह भी शिक्र की है, कि जितना महर है, बेहतर यह है कि उससे जादा ना मागे, वो एनी मौके का फायदा ना अगे, जितना आसानी के साथ वो अवरत जोहें दे सके, बाकि हद बंदी नहीं है, जितने पर दोनों का इतिफाख हो जाए, इतना काफी है,